नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Jasmeet Ahluwalia, bariatric advance laparoscopic and laser surgeon, और इस वीडियो में हम बात करेंगे cholecystitis यानी कि पित्ते में आने वाली सूजन के बारे में। Cholecystitis का मतलब है पित्ते में सूजन आना। कॉले जो वर्ड है ये gall bladder के लिए यूज़ किया जाता है और itis is for inflammation. So cholecystitis means gall bladder के अंदर swelling या इन्फ्लामेशन होना। ये कंडीशन ज़्यादातर gall bladder stones की वजह से होती है। स्टोन्स कैसे बनते हैं ये हमने अलग एक वीडियो में डिस्क्राइब किया है, वो आप यहाँ देख सकते हैं। लेकिन जब gall bladder में स्टोन बन जाता है तब gall bladder की नेक में स्टोन फंसने की वजह से cholecystitis का प्रोसेस स्टार्ट होता है। नॉर्मली gall bladder के अंदर सिस्टिक डक्ट से फ्लूइड यानी बाइल अंदर आता है और उसी डक्ट से वापस बाहर भी चले जाता है। लेकिन अगर इस स्टोन की वजह से ये सिस्टम रुक जाए, इस डक्ट का जो फ्लो है वो ब्लॉक हो जाए, तब ये बाइल या जो फ्लूइड gall bladder की वॉल नॉर्मली सिक्रीट करती है वो gall bladder के अंदर ही फंस जाता है और उसकी वजह से प्रेशर बढ़ने की वजह से gall bladder में सूजन आनी शुरू हो जाती है। जब हमारे ऑर्गन में एक स्टोन फंसेगा तो सबसे पहले पेशेंट को पेन फील होता है, यानी कि राइट साइड में अपर एब्डोमेन में आपको पेन फील होगा जो कि धीरे धीरे बढ़ेगा। ज़्यादातर केसेस में एक हैवी मील खाने के बाद पेशेंट्स ये पेन फील करते हैं या इवन अर्ली मॉर्निंग में भी ये पेन उन्हें फील होती है। खाना खाने के बाद gall bladder कॉन्ट्रैक्ट होता है और इससे स्टोन फंस जाता है और वो पेन फील करते हैं। कुछ केसेस में विद इन फ्यू आवर्स ये स्टोन वापस निकल कर अपनी नॉर्मल जगह पे आ जाता है और ये पेन ठीक हो जाता है because जो सिस्टिक डक्ट का ब्लॉकेज था वो हट जाता है। लेकिन अगर ये स्टोन वापस नहीं आता या ये 6 घंटे से ज़्यादा फंसा रहता है तो बहुत सारे केसेस में cholecystitis यानी कि gall bladder में इन्फ्लामेशन सेट इन हो जाती है, जो फिर जल्दी जल्दी ठीक नहीं होती, इवन दो स्टोन वहाँ से हट भी जाए उसके बाद भी। क्योंकि हमारी बॉडी में जब भी किसी जगह पे इन्फ्लामेशन सेट इन हो जाती है तो उसे पूरा ठीक होने में टाइम लगता है। ये टाइम 1 से 1.5 महीने तक का हो सकता है। जब gall bladder में इन्फ्लामेशन सेट इन होती है तो उससे वहाँ पर फ्लूइड जमा हो जाता है और gall bladder की जो वॉल है वो पहले से थिक हो जाती है। इससे जो पेन है वो परसिस्ट करती है। अगर ये बहुत ज़्यादा gall bladder में स्वेलिंग हो जाए तो पेशेंट को अपर एब्डोमेन में एक लंप भी फील हो सकता है। gall bladder में अगर स्टोन फंसा रहता है तो म्यूकोसील बन जाती है, यानी कि जो gall bladder के अंदर अपना सिक्रीशंस हैं वो इकट्ठे होने की वजह से gall bladder के अंदर बहुत सारा क्लियर फ्लूइड एक्यूमुलेट हो जाता है और उसका साइज़ बढ़ जाता है, जिससे भी आपको राइट अपर एब्डोमेन में एक बॉल जैसा मास फील हो सकता है। अगर ये म्यूकोसील में इन्फेक्शन हो जाए तो इसमें पस बन सकती है, जिसे हम एम्पाइमा के नाम से जानते हैं, और उससे पेशेंट को फीवर हो सकता है, सिवियर पेन हो सकती है और इसको जल्दी से जल्दी ऑपरेशन करवाने की ज़रूरत होती है।
अगर ये प्रॉब्लम और बढ़ती जाती है और टाइमली सर्जरी नहीं होती तो कभी कभी gall bladder की वॉल काली पड़ जाती है, जिसे हम नेक्रोसिस कहते हैं या गैंग्रीन कहते हैं। और उसके बाद भी अगर ये gall bladder रिमूव नहीं होता तो ये वॉल फट सकती है और अंदर का गंदा फ्लूइड या जो पस है वो बाहर पूरे पेट में फैल सकती है और एक जानलेवा प्रॉब्लम में कन्वर्ट हो सकती है। सो सिम्टम्स क्या हैं gall bladder के अंदर सूजन के या cholecystitis के? पेशेंट को यूजुअली सिवियर पेन होता है राइट अपर एब्डोमेन में, जैसा हमने पहले बताया कि एक हैवी मील के बाद या अर्ली मॉर्निंग में। और ये पेन पेशेंट को नोजिया यानी कि एक गंदी उल्टी जैसी फीलिंग आनी या वॉमिटिंग यानी कि एक्चुअल वॉमिटिंग होना, ये भी हो सकता है। इसके अलावा आपको फीवर हो सकता है। अगर gall bladder stone आगे स्लिप हो गया है तो पेशेंट्स को जॉन्डिस हो सकता है, ठंड लगकर बुखार हो सकता है जैसा कि कोलेंजाइटिस में देखा जाता है। और अगर ये स्टोन की वजह से पैंक्रेटाइटिस सेट इन हो गया है तो उसमें बहुत सिवियर पेन होती है पेट के ऊपरी हिस्से में और ये पेन आपकी बैक में भी जा सकती है। जैसे ही आपको ये सिम्टम्स का पता चलता है आपको अर्ली डॉक्टर के पास जाना चाहिए, इसको इवेल्युएट करना चाहिए और अगर gall bladder में स्टोन्स हैं तो इसकी as soon as possible surgery करवानी चाहिए। gall bladder में जब इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो जाती है तो हम चाहते हैं कि इसकी सर्जरी जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी हो, क्योंकि जैसे जैसे सूजन बढ़ती जाती है ये ऑपरेशन करना और भी मुश्किल होता जाता है। हमारी बॉडी प्रोटेक्ट करती है gall bladder को और आसपास के जो ऑर्गन्स हैं उसके साथ जुड़ने लगते हैं, जैसे कि स्टमक है, छोटी आंत है, ओमेंटम है, ये सब जाकर gall bladder से चिपकने लगते हैं। जैसे जैसे टाइम जाएगा ये और ज़्यादा हार्ड gall bladder के साथ चिपकते जाएंगे और सर्जरी मुश्किल होती जाएगी। सो कोशिश कीजिए जब भी ऐसे कोई सिम्टम्स हों आप इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाएं, अपने टेस्ट करवाएं और देखें कि वाकई आपको gall bladder की प्रॉब्लम तो नहीं है। और अगर ऐसा होता है तो डॉक्टर की सलाह के हिसाब से एज सून एज पॉसिबल इसकी सर्जरी करवाइए। ये एक सिंपल सा ऑपरेशन है जिसको अगर टाइमली किया जाए तो आपकी लाइफ सेव हो सकती है, आपको इस प्रॉब्लम से इमीडिएटली छुटकारा मिल सकता है, आप बहुत जल्दी घर भी जा सकते हैं। लेकिन अगर इसमें डिले होता जाएगा तो एक सिंपल प्रॉब्लम बड़ी प्रॉब्लम में कन्वर्ट हो सकती है और ये जानलेवा भी हो सकती है। आपको एक के बजाय मल्टीपल सर्जरीज करवानी पड़ सकती हैं, कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। So a stitch in time saves nine। आप एज सुन एज पॉसिबल इसका इलाज करवाइए। आजकल gall bladder की सर्जरी दूरबीन से की जाती है, इसमें कोई भी बड़ा कट नहीं लगता। हमारे यहाँ ये मिनी लेप्रोस्कोपी से भी अवेलेबल है जो बहुत ही छोटे कट से होती है। ये आप सिल्स से भी करवा सकते हैं, यानी कि सिंगल इंसिजन लेप्रोस्कोपिक सर्जरी, जिसमें एक छोटा सा इंसिजन नेवल में दिया जाता है और कहीं कट नहीं रहता। सो इन सभी टेक्निक से आप इस प्रॉब्लम से बहुत ही जल्दी छुटकारा पा सकते हैं और ये डिस्चार्ज भी बहुत फास्ट होता है। आप सेम डे इवनिंग या नेक्स्ट डे मॉर्निंग घर जा सकते हैं। आजकल की जाने वाली सर्जरीज़ में कोई स्किन पर इंसिजन में स्टिच भी नहीं आता, आपको कोई भी टांका भी नहीं निकलवाना पड़ता।
आप वाटरप्रूफ ड्रेसिंग्स लगवाकर नेक्स्ट डे से अपनी नॉर्मल एक्टिविटी कर सकते हैं, शावर कर सकते हैं, जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें वापस जा सकते हैं। Thank you.